नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, जो कि आपके यूजीसी NET पेपर वन के HIGHER EDUCATION SYSTEM के पार्ट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और टॉपिक है आज की वीडियो का Vallabhi University, यानी कि वल्लभी विश्वविद्यालय। और ये विश्वविद्यालय आपके प्राचीन भारतीय उच्च शैक्षणिक संस्थान जो है उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रखता था। तो आज की वीडियो में हम इसको डिस्कस करेंगे एक सीमित समय में, ताकि आपके एग्जाम में अगर इससे जुड़े हुए क्वेश्चन पूछे जाएं तो आप उसका करेक्ट आंसर दे सकें। देखिए, अगर बात करें Vallabhi University के स्थापना का जो टाइम रहा वो आपका सिक्स सेंचुरी यानी छठी शताब्दी में इसका स्थापना का जो है समय इतिहास में बताया गया है। ठीक है, यानी छः सौ ईस्वी, छः सौ ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी और ये बारहवीं ईस्वी तक इसका बहुत ही अच्छा टाइम गुजरा, यानी कि छठवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी तक यानी बारह सौ ईस्वी तक ये यूनिवर्सिटी अस्तित्व में रहा इतिहास के अनुसार। और आपको हम बता दें कि इसके स्थापना का जो श्रेय जाता है तो कोई विशिष्ट कहीं पे हिस्ट्री में नहीं आ, किसी का नाम रखा गया है, लेकिन बताया जा रहा है कि मैत्रक, ठीक है, जो मैत्रक राजा थे उनके शासनकाल के दौरान इसको संरक्षण कर देने का काम और धन देने का काम, ठीक है, इसके स्थापना के समय यानी कि निर्माण के समय संरक्षण और धन देने का काम मैत्रक राजा ने किया था। और मैत्रक राजा वंश की अगर हम बात बात करें तो मैत्रक वंश की स्थापना का जिन्होंने इस्टेब्लिश किया मैत्रक आपका वंश, वो थे आपके भट्टारक। ठीक है, तो जो इसके देखें संरक्षण का काम और इनके स्थापना में धन जो व्यय किए ज़्यादा से ज़्यादा, तो वो थे मैत्रक राज राजवंश। ठीक है, और मैत्रक राजवंश के शासक कौन थे? आपके भट्टारक। और भट्टारक ने ही मैत्रक राजवंश का स्थापना किया था। और भट्टारक जो थे ये कोई राजा नहीं थे, ये एक सेनापति थे। और ये जब गुप्त काल यानी कि गुप्त वंश का जब पतन हो, हुआ, उसी का लाभ उठा के ये गुजरात और सौराष्ट्र का अपने को शासक घोषित कर लिए थे तथा वल्लभी को अपनी राजधानी इन्होंने घोषित कर लिया था। तो जब ये यूनिवर्सिटी इस्टेब्लिश्ड हुई तो उस दौरान इन्होंने बहुत ही इसके लिए एक सपोर्टिव देखें तो इन्वायरमेंट इन्होंने अपना रखा इसके प्रति।
तो इसीलिए थोड़ा सा हमने डिस्कस किया ताकि आपको पता चल जाए कि उस समय किसका ड्यूरेशन था, ठीक है। और ये यूनिवर्सिटी आपके कहाँ पे स्थापित थी? ये आपके विश्वविद्यालय सौराष्ट्र गुजरात में स्थापित था। तो चलिए कंटेंट पे चलते हैं, थोड़ा सा आपके लिए हमने कंटेंट यहाँ पे लिखा है ताकि अच्छे से डिस्कस हो। तो ये देखिए, देखिए Vallabhi University जो थी, जैसे कि आपका नालंदा, आपका विक्रमशिला जैसे थे, ठीक है, उसी देखें टक्कर की ये भी यूनिवर्सिटी मानी जाती थी उस ड्यूरेशन में, आपको ये याद रखना है। स्थापना देखिए हमने यहाँ पे लिख दिया कि छठी शताब्दी में यानी 600 ईस्वी में इसका जो है स्थापना का समय माना जाता है और 6 से आपका 12वीं शताब्दी तक यह एक बहुत ही फेमस देखें तो शैक्षणिक संस्थान ये रही। और यह विश्वविद्यालय बौद्ध शिक्षा का, ठीक है, यह विश्वविद्यालय बौद्ध शिक्षा का एक बहुत ही महत्वपूर्ण केंद्र था अपने समय में। और ये 600 वर्ष यानी कि अगर 600 ईस्वी से 1200 ईस्वी की बात करें तो ये 600 ईस्वी तक ये काफ़ी बेहतर इन्होंने काम किया अपने समय में, ठीक है, यानी कि खूब फला फूला यह विश्वविद्यालय अपने 600 वर्ष के भीतर। और यह विश्वविद्यालय बौद्ध धर्म के हीनयान, याद रखिएगा, यह विश्वविद्यालय बौद्ध धर्म की हीनयान शाखा का महत्वपूर्ण केंद्र था अपने समय में। याद रखना है कि ये आपका वल्लभी जो थी आपके बौद्ध धर्म के हीनयान शाखा का महत्वपूर्ण केंद्र था। और वल्लभी विश्वविद्यालय अपने चरम पे जब था तो बताया जाता था कि ये एकदम नालंदा का प्रतिद्वंदी माना जाता था, यानी नालंदा विश्वविद्यालय के टक्कर का विश्वविद्यालय माना जाता है। और नालंदा विश्वविद्यालय आपको पता ही है, ये काफ़ी सिस्टमेटिक और काफ़ी बेहतरीन विश्वविद्यालय अपने समय का हुआ करता था। और आपको बता दें कि जो सातवीं शताब्दी था उस समय ह्वेनसांग ने इस विश्वविद्यालय का भ्रमण किया था। और सातवीं शताब्दी के लास्ट में एक और थे, एक चीनी यात्री यीजिंग, यीजिंग करके थे, उन्होंने भ्रमण किया था और उन्होंने ही कहा था कि यह विश्वविद्यालय तक्षशिला का, सॉरी नालंदा विश्वविद्यालय का अपने समय में एकदम टक्कर देने वाला देखें तो विश्वविद्यालय था, क्योंकि उन्हीं के लेख में पता चलता है इस विश्वविद्यालय के बारे में। और कहा जाता है कि आपके प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान आपके यहाँ पे गुरुमती और स्थिरमती, ठीक है, ये दोनों जो थे इसी विश्वविद्यालय से स्नातक जो है क्वालिफाई किए थे, यानी स्नातक की शिक्षा इन्होंने प्राप्त की थी Vallabhi University से। तो कहीं पे एग्ज़ाम में पूछ लिया जाए कि गुरुमती और स्थिरमती जो है किस विश्वविद्यालय से स्नातक की जो है शिक्षा प्राप्त किए थे, तो आपको याद रखना है कि वह Vallabhi University आपको बताना है। और यह विश्वविद्यालय देखा जाए तो धर्मनिरपेक्ष विषयों का अगर सब्जेक्ट की बात करें तो यह विश्वविद्यालय धर्म निरपेक्ष विषयों का प्रशिक्षण यहाँ पे दिया जाता था। धर्मनिरपेक्ष मतलब किसी स्पेशल धर्म को न लेके चलते हुए सभी धर्मों के विषयों को समान देखें तो स्थान इस विश्वविद्यालय में दिया जाता था और उसके अनुसार ही सबको प्रशिक्षण दिया जाता था। तो याद रखिएगा ये चीज़ें। और यहाँ के विषयों में अगर देखा जाए तो बौद्ध धर्म के जो सिद्धांत थे, ठीक है, बौद्ध धर्म के सिद्धांत थे, उसके साथ साथ आपका यहाँ पे ब्राह्मण विज्ञान, ठीक है, यहाँ पे जो हमने डिकोड किया तो यहाँ पे ब्राह्मण साइंस यानी कि ब्राह्मणिकल साइंस पढ़ाया जाता था। और धार्मिक विज्ञान के अलावा यहाँ पे पाठ्यक्रमों में देखा जाए तो राजनीति विज्ञान जिसको हम नीति कहते हैं, और आपका व्यवसाय, कृषि था और जिसको वार्ता कहते हैं, फिर प्रशासन था, धर्मशास्त्र था, कानून था, अर्थशास्त्र था, आपका लेखा शास्त्र था, ठीक है। तो इन विषयों का शिक्षा इस विश्वविद्यालय में दिया जाता था। और वल्लभी से स्नातक जो विद्यार्थी करते थे, ठीक है, इस विश्वविद्यालय के जो स्नातक होते थे उनको राजाओं द्वारा उनकी राज्य सरकार में सहायता के लिए नियुक्त किया जाता था, ठीक है। तो उनको जॉब की देखें तो एक फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता था यह विश्वविद्यालय। और हेनसांग के समय जब हेनसांग ने इस विश्वविद्यालय का भ्रमण किया था तो यहाँ पे छः आपके हज़ार यानी सिक्स थाउजेंड से अधिक बौद्ध जो भिक्षु थे यहाँ पे अपने अध्ययन में संलग्न थे। और यहाँ पे तब हंड्रेड जो है सौ मठों का बताया जाता है कि सौ मठ उस समय यहाँ पे थे। और यहाँ पे भिक्षु जो लोग थे, भिक्षु जो लोग थे वो क्या करते थे, इन मठों में अपना निवास निवास करते थे, ठीक है, यानी कि यह आवास था बौद्ध भिक्षुओं का। और बता दें आपको फाइनली कि इस विश्वविद्यालय का देखें तो अंत का कारण जो बना तो अरब आक्रमणकारी थे उसके कारण, क्योंकि अरब आक्रमण आक्रमणकारी जब आए तो वो जो थे इसके संरक्षणकारी जो शासक थे उनके ऊपर अटैक किया और उनको जोरदार आघात पहुंचाया, ठीक है। तो उसके साथ ही इस विश्वविद्यालय का धीरे-धीरे अंत होना शुरू हो गया, क्योंकि संरक्षण का काम जब हट गया तो कुछ लोगों ने, कुछ शासक ने इनको फिर से संरक्षण दिया, फिर से इसको बेहतर करने का काम किया। लेकिन देखा जाए तो वही कारण बना कि धीरे-धीरे आक्रमणकारी, अरब आक्रमणकारियों के द्वारा ही देखें तो इसका पतन का कारण बना था उस समय।
तो इस देखें टॉपिक में इतना ही मटेरियल इम्पोर्टेंट था आपके लिए, ठीक है। तो आप इसको अगर ध्यान में रखेंगे तो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कब इसकी स्थापना हुई, सिक्स आपकी सेंचुरी में, छठी शताब्दी में। कहाँ पे ये स्थापित था, सौराष्ट्र गुजरात में स्थापित था। और बौद्ध धर्म के हीनयान शाखा का महत्वपूर्ण केंद्र था, याद रखना है आपको। और एक टक्कर लेता था नालंदा विश्वविद्यालय से ये अपने समय में। और यहाँ से गुरुमती और स्थिरमती दो प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान यहाँ से स्नातक की शिक्षा प्राप्त किए थे। और आपको याद रखना है कि यहाँ पे जितने भी ये पाठ्यक्रम है, चाहे आपका राजनीति विज्ञान हो गया, नीति व्यवसाय, कृषि प्रशासन, धर्मशास्त्र, कानून, आपको याद रखना है कि इन सब चीज़ों का यहाँ पे पाठ्यक्रम का व्यवस्थाएं थी, ठीक है। तो ये आप याद रखिए। और आज की वीडियो में इतना ही। और इससे जुड़ा हुआ कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी दिक्कत हो, ज़रूर आप कमेंट करिएगा कि कहाँ पे लैक हो रहा है, कहाँ पे कोई प्रॉब्लम है। तो आगे की वीडियो में हम इससे भी बेहतर आपको मटेरियल देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए, जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नहीं लाते हैं तब तक के लिए thanks for watching educational channel और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।